तो गाइज कैसे हैं आप लोग? हमेशा की तरह आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज का जो video काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि गाइज आज हमारे पास Realme की तरफ से एक इंटरेस्टिंग सा headphone है जिसका नाम है दोस्तों realme techlife studio H1। Guys इसे मैंने फ्लिपकार्ट से फर्स्ट सेल में परचेज कर लिया था चार हजार पांच सौ रुपए में। और दोस्तों इस headphone को लगभग मैं तीन दिनों से यूज भी कर रहा हूं। गाइस बॉक्स को अनबॉक्स करेंगे, सारे फीचर हमेशा की तरह आपको अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, फुल्ली टेस्टिंग के साथ इस headphone का review करेंगे और गाइज अपना तीन दिनों का एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करने वाला हूं। अगर आप इसे लेने की सोच रहे हो तो दोस्तों इस वाले video को देख के आपके सारे कंफ्यूजन ऑलमोस्ट दूर हो जाएंगे। तो गाइज video में लास्ट तक जरूर बन रही है। अगर आपको video अच्छा लगता है तो दोस्तों एक लाइक तो जरूर कर देना। गाइज पहले बॉक्स को देख लेते हैं। बॉक्स दोस्तों हमारा कुछ इस तरीके का मिलने वाला है। सामने की तरफ आपको Realme की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। और गाइज यहाँ पे इन्होंने कुछ की हाईलाइट मेंशन कर रखे हैं, वो मैं आपको बता देता हूं। इसमें आपको 40 mm के डायनामिक ड्राइवर देखने को मिल जाते हैं, 43 dB तक का Hybrid active noise cancellation देखने को मिलता है, 70 आवर का प्ले टाइम देखने को मिल जाता है, Spatial Audio Effect देखने को मिलता है, Dual-device कनेक्टिविटी वाला भी फीचर देखने को मिल जाता है। गाइस बैक साइड में आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने थ्री कलर मेंशन कर रखे हैं। ये headphone आपको थ्री कलर में मिल जाएगा, जो भी आपको अच्छा लगता है आप परचेज कर सकते हैं। और गाइस जब मैंने बॉक्स को अनबॉक्स किया तो दोस्तों बॉक्स कंटेंट में मुझे एक यूजर मैनुअल देखने को मिल गया था। एक आपको टाइप सी इंटरफेस के साथ चार्जिंग केबल देखने को मिल जाता है। केबल की क्वालिटी दोस्तों मुझे बढ़िया लगी है और गाइस लेंथ भी इन्होंने काफी ठीक ठाक दे रखी है, तो दोस्तों काफी डिस्टेंस से आप अपने headphone को चार्ज कर पाएंगे। एक आपको ऑक्स केबल देखने को मिल जाता है। ऑक्स केबल की क्वालिटी भी दोस्तों मुझे काफी बढ़िया लगी है और दोस्तों ऑक्स केबल भी काफी लंबा आपको मिल जाता है। तो गाइज अब बात कर लेते हैं अपने मेन प्रोडक्ट के बारे में। सबसे पहले दोस्तों इसकी बिल्ड और डिजाइन की बात करूं तो दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट में इसका जो डिजाइन है ना वो मुझे काफी बढ़िया लगा है। और दोस्तों headphone लाइट वेट है, अगर आप इसे लॉन्ग टर्म यूज करोगे तो दोस्तों आपको इरिटेशन वगैरह बिल्कुल भी नहीं होगा। गाइस बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो दोस्तों headphone में इन्होंने जो प्लास्टिक यूज करी है ना वो मुझे काफी अच्छी क्वालिटी की लग रही है। और दोस्तों फुल्ली ग्लॉसी टाइप का ये headphone आपको मिल जाता है। गाइस इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने जो कुशन यूज किया है ना वो काफी ज्यादा सॉफ्ट है। अगर आप इसे लॉन्ग टर्म यूज करोगे तो दोस्तों आपके सर में बिल्कुल भी रैशेस वगैरह नहीं आएंगे। और दोस्तों यहाँ से आप अपने headphone की लेंथ कम ज्यादा कर पाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे इन्होंने मेटल भी यूज किया है, तो दोस्तों यहाँ से आप काफी ज्यादा बेंड कर लो, बट दोस्तों ये टूटेगा बिल्कुल भी नहीं। इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे भी इन्होंने काफी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक यूज किया है। और दोस्तों यहाँ पे इन्होंने जो कुशन यूज किया है वो काफी ज्यादा सॉफ्ट है। अगर आप इसे लॉन्ग टर्म यूज करोगे तो दोस्तों आपके कानों में बिल्कुल भी इरिटेशन वगैरह महसूस नहीं होता है। और गाइस लेफ्ट राइट भी इन्होंने मेंशन कर रखा है। इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे भी दोस्तों काफी अच्छा प्लास्टिक इन्होंने यूज किया है।
बटन्स भी दोस्तों लगाए हैं। वॉल्यूम को कम ज्यादा करने वाला बटन देखने को मिल जाएगा। एक आपको मल्टी फंक्शन बटन देखने को मिलता है जिससे दोस्तों आप अपने headphone को ऑन ऑफ कर पाएंगे। एक लाइट इंडिकेटर लगाया है और दोस्तों यहाँ पे इन्होंने एक ANC का बटन भी लगाया है। और गाइज यहाँ पे आपको टाइप सी इंटरफेस के साथ चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है। तो दोस्तों headphone की जो वेल डिजाइन है वो ओवरऑल मुझे काफी बढ़िया लगी है इस प्राइस सेगमेंट में। और गाइज इसके फिटिंग और कंफर्ट के बारे में बात करें तो दोस्तों ये headphone मुझे कंफर्टेबल काफी ज्यादा लग रहा है। उसकी वजह है दोस्तों इसका वेट। वेट बहुत कम है। अगर आप इसे लॉन्ग टर्म यूज करोगे तो दोस्तों आपको किसी भी तरीके का इरिटेशन वगैरह महसूस नहीं होता है। और गाइज फिटिंग की बात करूं तो दोस्तों फिक्स भी काफी अच्छे से ये headphone आपके कानों में हो जाएगा। अगर आप इसे किसी भी एक्टिविटी करते टाइम यूज कर रहे हो, जैसे वर्कआउट करते टाइम यूज कर रहे हो, रनिंग वगैरह कर रहे हो, तो दोस्तों ये headphone आपके कानों से बिल्कुल भी गिरेगा नहीं। और दोस्तों ट्रैवलिंग के टाइम भी आप इसे कंफर्टेबली यूज कर पाएंगे। और गाइस इसके कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें आपको Bluetooth का एकदम लेटेस्ट वर्जन देखने को मिलता है, Bluetooth 5.4। बहुत जल्दी से ये headphone आपके डिवाइस से पेयर हो जाता है। गाइस यहाँ पे आपको किसी भी तरीके का इश्यू नहीं आएगा। और गाइस इसमें आपको high quality audio codec AAC, SBC और दोस्तों LDAC का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। और गाइस इसमें आपको Google Fast Pairing का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। जैसे दोस्तों आप अपने headphone को ऑन करोगे आपके स्मार्टफोन में पॉपअप आ जाएगा। और गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया था इसमें आपको डुअल डिवाइस कनेक्टिविटी वाला भी फीचर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों दो स्मार्टफोन से एक साथ पेयर करके आप इसे यूज कर पाएंगे। और दोस्तों एक लैपटॉप और दोस्तों एक स्मार्टफोन से भी आप इसे पेयर करके यूज कर पाएंगे। गाइस इसके गेमिंग क्वालिटी की बात करूं तो दोस्तों इसमें आपको 80 मिली सेकंड लो लेटेंसी के साथ गेमिंग मोड भी मिलता है। तो दोस्तों गेमिंग का एक छोटा सा टेस्ट पहले मैं आपको करके दिखा देता हूं जिससे आपको आइडिया लग जाएगा इसमें आपको किस तरीके की लेटेंसी मिल रही है। फिर गाइस मैं अपना एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप इसका गेमिंग मोड ऑन करना चाह रहे हो तो दोस्तों उसके लिए आपको ANC वाले बटन को 1 सेकंड तक टैप करके रखना है, आपका गेमिंग मोड ऑन हो जाएगा। अगर आप गेमिंग मोड से एग्जिट होना चाह रहे हो तो दोस्तों फिर से आपको ANC वाले बटन को 1 सेकंड तक टैप करके रखना है, आप गेमिंग मोड से एग्जिट हो जाएंगे। तो गाइस गेमिंग टेस्ट देखने के बाद आपको कुछ तो आइडिया मिला होगा कि इसमें आपको किस तरीके की लेटेंसी मिल रही है। गाइस मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं तो दोस्तों इससे मैंने BGMI के बहुत सारे गेम्स प्ले करे थे। मैं गाइस ये बोल सकता हूं 70 टू 80 मिली सेकंड लो लेटेंसी के साथ इसमें आपको गेमिंग मोड मिलता है। तो दोस्तों कैजुअली गेमिंग करने के लिए काफी तगड़ा ये headphone रहने वाला है। बट दोस्तों प्रोफेशनली गेमिंग करते हैं उसके लिए मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, क्योंकि गाइस इसमें आपको माइनर सी लेटेंसी मिल रही है।
लेकिन गाइज अगर आप इसे ऑक्स केबल के साथ गेमिंग के लिए यूज करोगे तो दोस्तों वहां पे आपको किसी भी तरीके की लेटेंसी नहीं मिलती है। बहुत सारे लोग headphone से कॉलिंग करना भी पसंद करते हैं, उसके लिए इन्होंने AI ENC भी दे रखा है, मतलब कि artificial intelligence environmental noise cancellation. Guys calling का मैंने एक टेस्ट किया था आउटडोर में जाके, वो मैं आपको सुना देता हूं जिससे आपको आइडिया लग जाएगा इसके माइक्रोफोन स्पीकर किस तरीके से वर्क कर रहे हैं और दोस्तों स्पेशली जो इसका AI ENC है वो किस तरीके से वर्क कर रहा है, वो भी आपको एक आइडिया लग जाएगा।
हेलो।
हेलो।
हाँ, क्या कर रहे हो?
कुछ नहीं, बताओ।
यार ये बताओ मेरी आवाज़ आपके पास किस तरीके से आ रही है?
ठीक से आ रही है।
लाउड एंड क्लियर है?
हाँ, लाउड एंड क्लियर है।
अच्छा, जो जो बोल रहा हूँ वो आपको अच्छे से समझ में आ रहा है?
हाँ, समझ आ रहा है अच्छे से।
अच्छा, मेरे पास एक headphone है रियलमी का, मैं उसी से कॉलिंग कर रहा हूँ, ठीक है?
ठीक है।
इसमें AI ENC भी है, ठीक है? अभी मैं आउटडोर में खड़ा हूँ, रोड पे खड़ा हूँ, ठीक है? बैकग्राउंड में काफ़ी ज़्यादा नॉइस है, ठीक है? तो बैकग्राउंड की नॉइस आ रही है कुछ आपके पास?
थोड़ी बहुत आ रही है, बीस परसेंट।
ओनली ट्वेंटी परसेंट आ रही है।
हाँ।
अच्छा, कॉलिंग के लिए कैसा रहेगा ये headphone?
अच्छा रहेगा।
अच्छा रहेगा ना? चलो ठीक है, thank you.
Okay, welcome.
Guys अब बात कर लेते हैं इसके एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन और दोस्तों ट्रांसपेरेंसी मोड के बारे में। तो दोस्तों बॉक्स पे इन्होंने मेंशन कर रखा था इसमें आपको 43 dB तक का Hybrid active noise cancellation मिलता है। बट गाइज बॉक्स पे जो लिखा होता है उस पे मैं बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं करता हूं। पर्सनली दोस्तों आउटडोर में जाके मैंने एक इसका ANC टेस्ट किया था, तो गाइज मैंने ये ऑब्जर्व किया है बैकग्राउंड की नॉइस लगभग ये 80 से 85% तक कैंसिल कर देता है। दोस्तों मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूं तो दोस्तों आपके पास खड़े होकर कोई बातें कर रहा है तेज तेज, वो आपको थोड़ा थोड़ा सा सुनाई देगा, बट दोस्तों दूर से कोई क्राउड आ रहा है वो आपको बिल्कुल भी सुनाई नहीं देता है। वहां पे दोस्तों आपका सराउंडिंग एकदम क्वाइट हो जाता है। तो दोस्तों इसका जो ANC है वो इस प्राइस सेगमेंट में मुझे बढ़िया लगा है और दोस्तों इसका जो ट्रांसपेरेंसी मोड है वो भी मुझे काफी बढ़िया लगा है। अगर आप इसे लगा के कहीं आउटडोर में जा रहे हो, जैसे वॉकिंग एरिया में जा रहे हो या दोस्तों रनिंग वगैरह कर रहे हो, पीछे से क्या व्हीकल आ रहा है वो आपको अच्छे से पता चल जाता है। गाइज अब बात कर लेते हैं इसके बैटरी बैकअप के बारे में। तो दोस्तों headphone में इन्होंने 600 mAh की बैटरी लगाई है जो आपको अप्रॉक्स 70 आवर का प्ले टाइम दे देती है अगर आप इसे ANC ऑफ करके यूज कर रहे हो तो। अगर आप इसे ANC ऑन करके यूज कर रहे हो तो दोस्तों वहां पे ये headphone अप्रॉक्स आपको 45 आवर का ही प्ले टाइम देता है। और गाइज इस headphone में आपको कोई भी Fast Charging का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। तो दोस्तों ये चीज मुझे थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग लगी है। और गाइज ये headphone लगभग डेढ़ घंटे में फुल चार्ज हो जाता है।
तो गाइज अब बात कर लेते हैं इसके साउंड की क्वालिटी के बारे में। गाइज जैसे कि मैंने आपको बताया था, पिछले तीन दिनों से इस headphone को मैं यूज भी कर रहा हूँ। गाइज इससे मैंने बहुत सारे गाने सुने और video वगैरह भी देख रहा था। गाइज इसकी जो साउंड की क्वालिटी है ना, वो मुझे काफी बढ़िया लगी है। खास तौर पे देखा जाए तो दोस्तों Spatial Audio Effect है वो काफी बढ़िया लगा है। अगर आप इसका Spatial Audio Effect ऑन कर लेते हैं, उसके बाद इससे कोई भी गाना आप सुन रहे हैं तो दोस्तों आपको बिल्कुल थिएटर वाला फील आता है। और दोस्तों इसका Spatial ऑडियो ऑन करने के लिए आपको ANC वाले बटन को दो बार टैप करना है, जल्दी जल्दी से आपका Spatial ऑडियो ऑन हो जाएगा। और दोस्तों इसकी आवाज मुझे काफी ज्यादा शार्प लगी है, सॉफ्ट लगी है। अगर आप इसे लॉन्ग टर्म यूज करोगे तो दोस्तों आपके कानों में बिल्कुल भी इरिटेशन वगैरह महसूस नहीं होता है, वोकल्स भी क्लियर है और दोस्तों बैकग्राउंड में जो इंस्ट्रूमेंट बजते हैं वो भी आपको काफी क्लियरली सुनाई देते हैं। और गाइज एक बात मुझे काफी अच्छी लगी है इसकी, अगर आप इसे फुल वॉल्यूम पे सुन रहे हो तो दोस्तों वहां पे आपको किसी भी तरीके का डिस्टॉर्शन वगैरह सुनाई नहीं देता है। और गाइज इसमें आपको 40 mm के डायनामिक ड्राइवर भी देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों बेस तो मुझे काफी गजब का लगा है। अगर आप बेस म्यूजिक सुनना पसंद करते हैं तो दोस्तों डेफिनेटली आप इसे परचेज कर सकते हैं। तो गाइज अब बात आती है 4500 में से आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ऑलमोस्ट सभी फीचर मैंने आपको अच्छे से बताए हैं, तो गाइज डिसीजन आप खुद से भी ले सकते हो कि आपको इसे लेना है या नहीं लेना है। अगर आपको मेरा ओपिनियन चाहिए तो दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट में ये headphone मुझे वैल्यू फॉर मनी लगा है। अगर आपका बजट दोस्तों पांच हजार रुपए से कम है, ANC वाला कोई भी headphone अगर आप परचेज करना चाह रहे हो तो दोस्तों डेफिनेटली आप इसे परचेज कर सकते हो। तो गाइज यही था realme techlife studio H1 headphone का unboxing review। अगर आपको video अच्छा लगा हो तो दोस्तों एक लाइक तो जरूर कर देना। इसी तरीके का कंटेंट आगे भी आप देखना चाह रहे हो तो दोस्तों जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और गाइज बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो गाइज मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।